एक दौर था जब Bollywood hardly touched political subjects, लेकिन अगर आज देखें खासकर पिछले दो तीन साल में तो जैसे कि एक लाइन लग गई है पॉलिटिकल फिल्मों की। इनमें से बहुत ही कम फिल्में चलती है, लेकिन ये जरूर सत्य है that most of these films trigger up debate in social and political circles. क्या इन फिल्मों द्वारा जो न्यूज़ डिबेट्स होते हैं या फिर सोशल मीडिया पे जो कुछ होता है, क्या उसके द्वारा लोगों की राय बदलती है? Is there any ideological change? अब ऑनेस्टली I don't think ऐसा कोई डेटा है जो इस चीज को साबित कर चुके। एंड लेट्स बी ऑनेस्ट, ये दुनिया ऐसी है uh, जहां पे मेरे ख्याल से आज uh, Mahatma Gandhi को भी जाना जाता है, not so much for his ideology, but वो इसलिए क्योंकि हर नोट पे उनकी तस्वीर है। लेकिन जब बात आती है Vinayak Damodar Savarkar की, तो फिर तो इस पे हमेशा से एक क्यूरोसिटी रही है, और वो इसलिए कि ना कि वो कौन थे, बट जो सौ साल के ऊपर उनके ऊपर जो विवाद चालू है कि क्या वो वीर थे या माफी वीर थे। अब 2018 में तो सुप्रीम कोर्ट ने एक, एक फैसला किया था जब किसी ने एक पिटिशन फाइल की थी to reopen the case of Mahatma Gandhi assassination, तो उसमें तो फिर से वंस अगेन कुछ साबित नहीं हुआ एंड कोर्ट ने इस प्ली को खारिज किया था। तो I think that should ideally settle the debate around Savarkar's patriotism, लेकिन ये डिबेट कभी खत्म नहीं होगा क्योंकि ये एक uh, मुद्दा है जिसके लिए मेरे ख्याल से uh, सभी जो बड़ी पार्टियां हैं uh, वो इसे इस्तेमाल करती है अपने वेस्टेड इंटरेस्ट के लिए। अब वैसे तो ये विवाद सत्तर अस्सी सालों से चला आ रहा है, लेकिन जो दिलचस्प चीज ये है कि उन्नीस सौ छियासठ में एक राइटर है, राइटर थे धनंजय कीर, जिन्होंने सावरकर के ऊपर एक किताब लिखी थी सावरकर एंड his times 1950 में। उन्होंने अपनी इस बुक को रिपब्लिश किया इन 1966 और उसके अंदर जो कुछ उन्होंने न्यू डिटेल्स ऐड की, और जो कि उनका कहना था कि ये चीजें उन्हें सावरकर ने खुद कही है, तो फिर इस किताब ने तो वंस अगेन जो सावरकर के आलोचक थे वो फिर से खड़े हो गए कि देखिए जब जिन्होंने इनके ऊपर किताब लिखी थी अब वही कुछ और कह रहे हैं, तो फिर सावरकर वीर कैसे हो सकते हैं। अब खैर सावरकर साहब तो तब जिंदा नहीं थे, उनकी डेथ हो गई थी 1966 में और ये किताब उनके मरने के बाद आई। So obviously he perhaps didn't read it and he was not there to contest it. तो मेरे ख्याल से उस हिसाब से जो कीर साहब ने लिखा वो तो फिर एक शायद कंजेक्चर ही बन के रह गया है। अब सावरकर के आलोचक हमेशा वो मानते हैं कि he was a माफी वीर। Now we have actor, writer, producer and first time director Randeep Hooda, जिन्होंने एक फिल्म बनाई है Swatantrya Veer Savarkar, जो आज रिलीज हो चुकी है। अब if you see you know before the film's release, Randeep Hooda has been very vocal in talking about Savarkar की कैसे वो माफी वीर नहीं थे, उनका कोई हाथ नहीं था गांधी जी की हत्या में। He cited the 2018 Supreme Court order और इम्पोर्टेंटली uh, उन्होंने कांग्रेस uh, की तरफ सीधा इशारा किया कि कहा कि भाई uh, कांग्रेस के कितने लीडर क्या कभी कोई Kala Pani जेल गया है।
अब पॉलिटिक्स अपनी जगह है, लेकिन हमारा ऐसा मानना है, क्या ये ज़रूरी है कि एक इंसान को उसे वीर कहलाने के लिए क्या उसका बनना ज़रूरी है? और अगर आप सावरकर साहब की इनकी ज़िंदगी को देखें कि कैसे जब Kala Pani में जेल जाने के बाद, उसके बाद इन्होंने, सत्य है कि उन्होंने माफ़ी की कई अर्जियां लिखी थी और फिर जब उन्हें छोड़ा गया एंड उसके बाद जो उन्होंने काम किए, मेरे ख्याल से उसके आधार पे आप ये जज कर सकते हैं कि वो वाकई वीर थे या माफ़ी वीर। 1924 में जेल से छूटने के बाद, कुछ I think तेरह साल के बाद, सावरकर जी जैसा उन्होंने प्रॉमिस किया था अब ब्रिटिश हुकूमत को कि वो संविधान का पालन करेंगे, he'll be a good citizen और वो किसी रिबेल एक्टिविटी नहीं करेंगे, कोई वायलेंस नहीं करेंगे। और सही मायने में तो खैर जब वो कंडीशंस वैसे थे उनके रिलीज के लिए, तो तब तो फिर तो वो you know वो कोई अपने पुराने तरीके पे जा नहीं सकते थे। हाँ, अब क्या गांधी जी की विचारधारा को अपोज करना या क्विट इंडिया मूवमेंट को अपोज करना, क्या वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल था? Well, I don't think so. अच्छी बात यह है कि Randeep Hooda की फिल्म जितने भी विवाद थे सावरकर को जी को लेके, तकरीबन सभी को वो कवर करती है और जिसके अंदर जो मुख्य है स्पेशली जो मल्टीपल मर्सी प्लीज थी, और वहां पे एक अच्छी बात यह है कि कोई जो लेटर सावरकर जी ने लिखे थे ब्रिटिश हुकूमत को, उसके अंदर कोई छेड़खानी की नहीं गई है। जो कोट आपको वाइडली अवेलेबल है ओवर the internet, उन कोट्स में कोई छेड़खानी नहीं की गई है। जिस अंदाज में ये फिल्म निकल के आई है, I would say that more than India independence, इस फिल्म इसका जो नैरेटिव है, it veers more towards an ideological clash between Savarkar and Mahatma Gandhi. Film की शुरुआत होती है with the text reminding us how that सदियों से हमें लगता है कि हमें हमारी आज़ादी अहिंसा से मिली है, लेकिन ये सत्य नहीं है। अब if not the person, but ये film is unapologetic in its bashing of Gandhian principles. अब इस चीज के लिए uh, Randeep Hooda को चाहिए था एक कमजोर गांधी, जो उन्हें मिला in the form of actor Rajesh Khera. तो I think it's absolutely fine to raise questions about Gandhian principles, लेकिन यदि जब एक फिल्म में uh, किसी एक बड़ी शख्सियत uh, शायद उसका थोड़ा uh, उनके अगेंस्ट कुछ अजीब और गरीब दिखाया जा रहा है, और अगर अगर एक प्रेस शो में भी लोग हंस रहे हैं, तो फिर ये मेरे हिसाब से ये क्रिटिसिज्म नहीं बल्कि ये स्लैंडर है। एक पुरानी कहावत है कि हम अक्सर वही बन जाते हैं कि हम जिससे नफरत करते हैं। अब Randeep Hooda के जो सावरकर है, उनकी शुरुआत हुई थी by first forming the secret group, independence group, rebel group, Abhinav Bharat, और उस दौरान उनके जो मेथड्स थे ऑब्वियसली तब वो मानते थे कि आता वायलेंस से ही इस देश को आज़ादी मिलेगी। और फिर ये लंदन जाते हैं, लेकिन एक बार जब जैसे ही ये Kala Pani में इन्हें भेजा जाता है अनफेयरली। और उसके बाद अगर आप देखेंगे इस फिल्म में जो एक रूप निकल के आ रहा है सावरकर का, वो कहीं ना कहीं if not a Gandhian, but अब जो वो जेल में जो उनके साथ बीत रही है और जो जेल में वो करना चाह रहे हैं या फिर जेल से बाहर निकलने के बाद जो उनका सपना है, वहां पे तो बिल्कुल मेरे ख्याल से अहिंसा के, अब वो अहिंसा का ही तरीका अपनाना चाहते हैं। तो I think ये खूब खूबियत है इस फिल्म की, सावरकर के कैरेक्टर की, कि कैसे कि एक स्टॉन्च गांधीयन क्रिटिक अब वो अपने गोल्स अचीव करना चाह रहा है थ्रू नॉन वायलेंस। हाँ, ये ज़रूर याद दिलाना पड़ेगा कि उनके जो रिलीज के कंडीशन थे उसके अनुसार वो कोई ऐसे क्रांतिकारी एक्टिविटी नहीं कर सकते थे, तो इसलिए जेल से छूटने के बाद वो कभी भी डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं हो सकते with I would say revolutionary movements. बस उनका सहयोग है। और अगर आप फिल्म में देखेंगे कि कैसे उनका एक और एक भगत सिंह का भी एक सीन है, और जब बाद में जब सावरकर हिंदू महासभा के अध्यक्ष बनते हैं और जो उनकी बातचीत होती है वो सब देशभक्ति की है, और क्योंकि वो ओपनली इन चीज़ों का बात नहीं कर सकते, तो उस हिसाब से तो मेरे ख्याल से ये कहना कि वो माफ़ी वीर थे ये बिल्कुल गलत होगा। अब ये बड़ी अजीब विडंबना है कि एक शख्स जो पहले आज़ादी चाहता था थ्रू वायलेंस, उनकी जब डेथ हुई वो तो बेचारे फास्ट करके मरे सावरकर जी, लेकिन दूसरी तरफ Mahatma Gandhi who is the champion of peace, non violence, उनकी डेथ हुई बाय टेकिंग थ्री बुलेट्स। इनके विचारधारा अलग थी, लेकिन दोनों का सपना एक ही था, एक आज़ाद हिंद। और दोनों में एक और चीज़ कॉमन थी, वो थी इनके चश्मे का जो frame, old Windsor style round frame. अब ऑब्वियसली, लेकिन सावरकर की जो मैं कहूँगा जो विजन थी ऑफ इंडिपेंडेंस, वो गांधी से बहुत ही दूर थी। एज एन एक्टर मैं मानता हूं कि Randeep Hooda वो एक शेप शिफ्टर है। जैसे कि हमने पहले सर्वजीत में देखा कि कैसे उनकी बॉडी वो उसे बिल्कुल अपने आप को सुखा देते हैं। अब क्योंकि सावरकर साहब उन्होंने कई साल Kala Pani में बिताए, जहां उनके साथ बहुत टॉर्चर किया गया, he was reduced to all skin and bone. अब ऐसा अवतार रणदीप अब तो वो माहिर हो गए हैं और यहाँ पे आपको वही देखने को मिलेगा। कभी कभार डर लगता है कि क्यों वो इतना अपनी बॉडी को पुश करते हैं। एक दिलचस्प चीज यहाँ पे आपको देखने को मिलती है कि कैसे इस Kala Pani के मालिक तो है अंग्रेज, लेकिन यहाँ पे जो हंटर और डंडा चला रहे हैं वो ज्यादातर यहाँ के आपके मुस्लिम समुदाय के लोग हैं। और ये बात आपको जताता है कि कैसे गोरे बड़े स्मार्ट थे, they believed in divide and rule, और जात पात के नाम पे वो हिंदुस्तानियों को अलग कर देते थे, और इस हिसाब से उनका जो तूती थी इसी हिसाब से वो बोलती थी। लेकिन साथ में साथ ये भी है कि जब आप कुछ ऐसे सीन दिखाओगे और फिर इसमें although it is history, but एक थोड़ा डर रहता है कि कहीं यहाँ पे फिर से कोई स्टीरियोटाइपिंग नहीं हो रही, और साथ ही साथ ये सीन्स कुछ आपको ऐसा भी शायद एहसास दिलाएंगे कि क्या ये कहीं जो एक प्रेजेंट डे में कहूँगा एक मेजोरिटेरियन नैरेटिव है, क्या ये उसको बढ़ावा नहीं दे रहा है। समझदार दर्शक मेरे ख्याल से they understand what we are trying to say. एक अच्छी बात यह है कि आगे जाके सावरकर वो अपने हिंदुत्व उसे समझाते हैं, उस, He tells us कि हिंदुत्व का मतलब ये नहीं कि सिर्फ उसके अंदर हिंदूज है, बल्कि the idea of Hinduism is like more loyalty towards one's motherland. If you come back to Kala Pani, तो एक इंटरेस्टिंग चीज और है कि कैसे इतने सालों का टॉर्चर सहने के बाद भी फिर एक वक्त आता है जब जो इस जेल का के जो जेलर हैं, बड़े ही खूंखार शख्स डेविड बैरी, कि वो जैसे सावरकर के साहस के सामने टूट चुके हैं। और एक सीन है जहाँ पे कहाँ कोई टेरेस का सीन है और यहाँ पे ये अंग्रेज भाई साहब शराब पी रहे हैं। He offers a drink to Savarkar और तब सावरकर उनसे कहते हैं कि आप हमें आपसे बातचीत करने के लिए कह रहे हैं, लेकिन आपने हमें एक समान समझा ही नहीं। आप कैसे बातचीत कर सकते हैं जब आप बैठे हुए हैं और मैं मेरे हाथों में हथकड़ी है। फिर वो उनकी हथकड़ियाँ खोलते हैं और फिर जो जॉन साहब कहता, फिर जो बैरी कहते हैं, डेविड बैरी, कहीं ना कहीं उससे एहसास होता है कि उन्हें थोड़ा पछतावा है कि उन्होंने क्या-क्या किया है यहाँ पे। और अब देखिए नसीब कैसा उनका। Kala Pani से निकलने के बाद ही वो अपने घर शायद वापस जा रहे थे और रास्ते में ही उनकी डेथ हो गई। इससे पहले Savarkar also had a meeting with Sir Reginald Cradock, that's played by Mark Bennington, और जो कि एक सीनियर अफसर हैं ब्रिटिश हुकूमत में। और इनकी जो बातचीत होती है I think उस, उसमें आपको देखने को मिलता है कि कैसे यहाँ पे Reginald, you know, he has a fear about Savarkar, but at the same time he वो रिस्पेक्ट करते हैं कि ये पॉलिटिकल जो प्रिजनर है वो किस, वो जिस मुद्दे के लिए लड़ रहा है उसके अंदर उस, उसकी दुनिया में वो बिल्कुल सही है। बेनिंगटन का बस ये कहूँगा, आपने इन्हें पहले रॉकेट बॉयज में देखा, वहाँ पे उन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया। And once again I would say that you know he is he is leaving his mark in Hindi cinema. Randeep Hooda की फिल्म खत्म होती है विद सावरकर्स डेथ इन 1966। अब उसके बाद जो कुछ हुआ वो सब इस फिल्म के अंदर बिल्कुल उसे इंक्लूड नहीं किया गया है। हाँ, लेकिन ये ज़रूर है कि जो कुछ events pre independence and post independence वो उन्हें आपको जिस तरह से दिखाए गए, शायद ये आपको मजबूर करे to rethink about you know certain history. Randeep Hooda का मानना है कि उनकी film it's the most anti propaganda film. अब खैर जो सावरकर के आलोचक आज भी हैं, अब ये उनके ऊपर निर्भर करता है कि वो इस फिल्म को कैसे देखते हैं। As a film, Swatantrya Veer Savarkar is not very engaging in the first 90 minutes. ये काफ़ी लंबी फिल्म है, करीब तीन घंटे की, और uh, सच बताएं तो फर्स्ट हाफ काफ़ी बोरिंग है, लेकिन ये फिल्म मोमेंटम uh, पकड़ती है सेकंड हाफ में, खासकर जब uh, पहले तो जब सावरकर ट्राइज टू एस्केप और शिप से वो कूद जाते हैं, और फिर जब उन्हें Kala Pani लिया जाता है तो वहां से ये फिल्म मेरे ख्याल से सही मायने में ये वहीं से शुरू होती है, और कहीं ना कहीं जो सावरकर की वीरता है वो आपको सेकंड हाफ में ही देखने को मिलती है। एंड अजीब बात यह है कि जेल में रह के उनकी वीरता जो है that stems not from any violence but endurance. इतना दर्द सहते हैं वो, और ये आपको सोचने पे मजबूर करेगा कि एक शख्स जो एक गांधीयन क्रिटिक था हमेशा, लेकिन अपनी ज़िंदगी की, अपने मैं कहूँगा रेवोल्यूशन के बाकी ज़िंदगी में उन्होंने सब ज़्यादातर नॉन वायलेंट तरीके ही अपनाए। एक बायोपिक में ये ज़रूरी नहीं that you need to look like the real person. What is more important is how you imbibe the values that the real person stood for. और Randeep Hooda एक मैं कहूँगा एक ईमानदार कलाकार है और सावरकर की जो वैल्यूज है वो बिल्कुल आपको उनकी इस परफॉर्मेंस में देखने को मिलेगी। हाँ, शुरुआत में वो थोड़ा टाइम लगाते हैं, लेकिन एक बार जब वो अपने रंग में आते हैं तो फिर तो बिल्कुल वो सिंगल हैंडेडली इस फिल्म की डोर अपने कंधों पर संभालते हैं। बस इतना कहूंगा, once again we get to see a bone chilling performance by Randeep Hooda. Hooda और उनके प्राइमरी राइटर उत्कर्ष नैथानी, उन्होंने ये फिल्म काफ़ी वेल रिसर्च अच्छा किया है, ये ओवरऑल अच्छी लिखी गई है। बट समस्या वही है कि अगर आप Randeep Hooda के अलावा यहाँ पे किसी को, कोई भी एज एन एक्टर कोई इतने खास इंप्रेशन नहीं करता है। Ankita Lokhande, उन्होंने थोड़ी बहुत फिल्में की है बॉलीवुड में और she plays his Savarkar's wife Yamuna Bai. अब हमें नहीं पता असल जिंदगी में वो कैसे थी, शायद she was a very reserved and a very homely person, और कुछ वैसा ही यहाँ यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि उनके हार्डली कुछ डायलॉग्स है। हाँ, ये है कि जो उनका पहला सीन है Ankita का, वो बड़ा ही मैं कहूँगा विजुअली बहुत ही अट्रैक्टिव है कि कैसे यहाँ पे हमारे सावरकर और उनके परिवार वाले आए हैं लड़की का हाथ मांगने के लिए, और लड़की का उनका उनका चेहरा तो नहीं दिखता लेकिन एक खटिया है और खटिया ऐसे उल्टी रखी हुई है और उस खटिया के बीच से वो वहाँ पे she is peeping through that चारपाई और वो देख रही है इस व्यक्ति को। वो सीन बड़ा ही अच्छा अच्छी तरह से शूट किया गया, दाद देनी पड़ेगी यहाँ पे सिनेमाटोग्राफर की। लेकिन Ankita Lokhande जैसा उनका कैरेक्टर है, बस वो एक परछाई ही बन के रह जाती है इस फिल्म में। फिल्म के जो बाकी एक्टर्स हैं, I don't think एक राइट कास्टिंग हुई है, you know, चाहे वो Rajesh Khera हो एज गांधी, फिर जो एक्टर्स आपके फिर चाहे लोकमान्य तिलक प्ले कर रहे हैं या फिर Pandit Nehru, then there is also Jinnah, Subhash Chandra Bose, ये सभी एक्टर्स हमें कमजोर लगे और बस I think the film is largely I would say that is a one man show. Amit Sial, he plays Savarkar's elder brother Ganesh Savarkar. उनका रोल इतना लंबा नहीं, लेकिन हाँ उन्होंने मेरे ख्याल से अच्छा काम किया है। फिल्म में जो कुछ चीज़ें बहुत ही कंसिस्टेंट है मेरे ख्याल से उसकी प्रोडक्शन डिज़ाइन, लोकेशन बड़े अच्छे हैं और जो सेट्स जो भी कुछ है बनाए गए काफ़ी अच्छा है। आपको बिल्कुल एहसास दिलाता है कि जैसे आप उस अर्ली 1900 से लेके 1960s में आप मौजूद है। और जो इसका बैकग्राउंड म्यूजिक है वो मेरे ख्याल से काफ़ी बहुत ही अच्छा है, बहुत ही इंटेंस है।
अब इस फिल्म से पहले एक और फिल्म बनी थी सावरकर के ऊपर दो, 2001 में, और वो शायद हिंदी फिल्म थी, हमने देखी नहीं है, लेकिन सुना है कि लोगों ने उसकी काफी प्रशंसा की थी। अब usually Savarkar is considered as an icon among Maratha, among the Marathi people, और मैं उम्मीद करता हूं कि Randeep Hooda की Swatantrya Veer Savarkar देखने के बाद the rest of India will get a balanced perspective on India's most controversial freedom fighter. रही बात रेटिंग की, तो हम इस फिल्म को देते हैं पांच में से ढाई स्टार्स।